देश में कोरोना महामारी की दूसरी लहर का कहर जारी है। कोरोना संक्रमण के कहर के बीच लोगों को कोरोना जांच कराने में कई तरह की दिक्कतें आ रही थीं। ऐसे में भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आईसीएमआर ने लोगों को घर में ही कोविड जांच के लिए Coviself Kit को मंजूरी दे दी है। इस जांच किट के जरिए अब कोई भी घर बैठे ही कोरोना संक्रमण की जांच कर सकता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास बने बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, कोविसेल्फ नाम की यह टेस्ट किट एक रैपिड एंटीजन टेस्ट किट है। अब जब घर पर ही कोरोना टेस्टिंग किट को मंजूरी मिल गई है तो आईसीएमआर ने कोविसेल्फ को लेकर एक एडवाइजरी जारी की है। इसमें किट को इस्तेमाल करने के लिए तमाम दिशा निर्देश मौजूद हैं, जिसे आपको जानना बेहद ज़रूरी भी है। बता दें कि इस किट की कीमत मात्र ढाई सौ रुपये रखी गई है। माई लैब के अनुसार अगले हफ्ते तक Coviself Kit देश की सात लाख से ज़्यादा दवा दुकानों में मिलने लगेगा। इसके अलावा यह किट कंपनी के ऑनलाइन फार्मेसी पार्टनर के जरिए भी सेल की जाएगी। कंपनी के प्रमुख सुजीत जैन के अनुसार कंपनी देश के 90% इलाकों में इस किट को पहुंचाना चाहती है। इस किट की सहायता से लोग मात्र दो मिनट में कोरोना की जांच कर पाएंगे। इस किट से मात्र दो मिनट में टेस्ट किया जा सकेगा। हालांकि नतीजे आने में पंद्रह मिनट लगेंगे। आईसीएमआर ने कहा है कि इस सेल्फ टेस्ट किट का रिजल्ट पॉजिटिव आने पर आरटीपीसीआर जांच कराने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन जांच करने के लिए किट का प्रयोग करना किसे ज़रूरी है किसे नहीं, यह भी जानना ज़रूरी है। आईसीएमआर के निर्देशों के अनुसार घर पर Coviself Kit का इस्तेमाल उन्हीं लोगों को करना चाहिए जिनमें covid-19 के लक्षण हैं या फिर वे किसी लैब द्वारा कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आए हों। इस जांच किट का इस्तेमाल बार-बार और बिना सोचे समझे ना करें। आईसीएमआर ने कहा है कि घर पर जांच के लिए किट में दी गई गाइडलाइंस को ध्यानपूर्वक और आवश्यक रूप से पढ़ें, उसके बाद ही जांच करें। कैसे होगा टेस्ट कंप्लीट? सरकार की ओर से Coviself mobile app Google Play Store पर और एप्पल ऐप स्टोर पर मौजूद है। आईसीएमआर के महानिदेशक डॉक्टर बलराम भार्गव ने बताया कि घर पर रैपिड एंटीजन टेस्ट एक मोबाइल ऐप के जरिए पूरा होगा। डॉक्टर भार्गव ने बताया कि एक कंपनी ने ऐप को डेवलप किया है, जबकि और तीन कंपनियां भी इस पर काम कर रही हैं। पहले आपको किसी दवा दुकान से टेस्ट किट खरीदना होगा, उसके बाद मोबाइल ऐप को डाउनलोड करना होगा, फिर टेस्ट करना होगा और टेस्ट की फ़ोटो किट सहित इस ऐप पर अपलोड करना होगा। आपके मोबाइल फ़ोन पर मौजूद ऐप का डेटा सुरक्षित सर्वर पर रहेगा।
जो icmr की covid-19 टेस्टिंग पोर्टल से जुड़ा हुआ है, जहां सभी का डेटा स्टोर किया जाएगा। एडवाइजरी में कहा गया है कि मरीज की जानकारी पूरी तरीके से सीक्रेट रखी जाएगी। icmr की गाइडलाइंस के मुताबिक कोविसेल्फ टेस्ट किट की जांच में जो लोग पॉजिटिव पाए जाएं, उन्हें वास्तव में कोरोना पॉजिटिव समझा जाए। ऐसे में उन्हें दोबारा टेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है। वहीं पॉजिटिव आने वाले सभी लोगों को होम आइसोलेशन में रहने और icmr एवं स्वास्थ्य मंत्रालय की गाइडलाइंस के तहत जारी कोरोना नियमों का पालन करने की सलाह दी जाती है। वहीं ऐसे लोग जिनमें कोरोना के लक्षण हैं और वे कोविसेल्फ टेस्ट किट की जांच में नेगेटिव आए हैं, उन्हें आरटीपीसीआर कराना चाहिए। ऐसा इसलिए ज़रूरी है क्योंकि माना जाता है कि कम वायरस लोड के कारण रैपिड एंटीजन टेस्टिंग के ज़रिए कुछ मामलों में इसकी पुष्टि नहीं हो पाती है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी कोविसेल्फ टेस्टिंग किट की। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।